नगर के लक्ष्मेश्वर बाईपास से मोटरसाईकिल चोरी के मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने बाइक चोर दो युवकों को पकड़ लिया है और उनके कब्जे से चोरी की मोटरसाईकिल बरामद कर ली है। पकड़े गए दोनों युवक बागेश्वर जिले के निवासी हैं। बुधवार गुरुवार की मध्यरात्रि में लक्ष्मेश्वर निवासी गोविंद सिंह की बजाज पल्सर मोटरसाईकिल लक्ष्मेश्वर से चोरी हो गई थी। गोविंद सिंह ने 18 जुलाई को कोतवाली अल्मोड़ा में तहरीर दी कि उनकी मोटरसाईकिल बजाज पल्सर संख्या यूके शून्य एक पी एक हजार सात सौ छियालीस रात में लक्ष्मेश्वर के पास से अज्ञात चोरों ने चुरा ली। तहरीर के आधार पर कोतवाली अल्मोड़ा में मुकदमा धारा 303 दो बीएनएस के तहत अज्ञात चोरों के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया गया। इसके बाद पुलिस टीम ने छानबीन शुरू की। इसके लिए सीसीटीवी कैमरों का सहारा भी लिया गया। पुलिस ने सुरागरसी-पतारसी करते हुए उल्का मंदिर शैल बैंड पर चोरी की बाइक के साथ हर्षित लोहनी पुत्र अनिल लोहनी निवासी ग्राम दर्शानी पोस्ट गरुड़ थाना बैजनाथ और रवि थापा पुत्र शंकर थापा निवासी टीट बाजार गागरी गोल थाना बैजनाथ जिला बागेश्वर को पकड़ लिया। पंजीकृत अभियोग में धारा 317 दो बीएनएस की बढ़ोतरी कर आवश्यक कार्यवाही की गई। पूछताछ में दोनों युवकों ने बताया कि अपना शौक पूरा करने के उद्देश्य से उन्होंने बाइक चुराई। पुलिस टीम में अपर उप निरीक्षक अवतार सिंह, कांस्टेबल सूरज प्रकाश व हरीश राठौर शामिल रहे।